दोस्तों नमस्कार, learning by AP sir YouTube channel में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम विजय प्रताप जी, जो हमारे प्रिय साथी और भाई भी हैं, उनके इंटरव्यू में पूछे गए क्वेश्चनों का डिस्कशन करेंगे। तो हमने पिछले वाले वीडियो जितने डाले हैं, किसी में हमने नहीं कहा कि उसको आप दूसरे लोगों को शेयर करिए, लेकिन इस वीडियो में आपसे निवेदन कर रहे हैं कि इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करिए, ताकि इंटरव्यू में वो मार्गदर्शन ले सकें और अच्छे से कैसे नंबर लाए जाते हैं उसके बारे में अनुमान लगा सकें। क्योंकि विजय प्रताप सिंह जी को इंटरव्यू में 70% मार्क्स प्राप्त हुए हैं, जो हाईएस्ट नंबर होते हैं। बीपीएससी चौंसठवीं बीपीएससी में विजय प्रताप जी को 70% यानी कि 120 नंबर का वहाँ इंटरव्यू होता है, उनमें से 84 नंबर प्राप्त हुए हैं। पूरा का पूरा 70% मार्क्स प्राप्त हुए हैं। शायद जो फर्स्ट टॉपर है उसके 90 नंबर हाईएस्ट उसी को प्राप्त हुए हैं। तो 70, 72, 75% जो नंबर होते हैं वो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी नंबर होते हैं। तो इनसे क्या क्वेश्चन इंटरव्यू में पूछे गए उसको हम लोग देखते हैं। और फिर एक इनका जो ऑप्शनल है वो ऑप्शनल पबएड है, पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन था इनका ऑप्शनल पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन था। और पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन में भी इनको 186, 186 नंबर प्राप्त हुए हैं। तो इंटरव्यू में भी बहुत ज़्यादा नंबर हैं और ऑप्शनल में भी हिंदी मीडियम से बहुत अच्छे नंबर हैं, जिसकी वजह से इनको चौंसठवीं बीपीएससी में कौन सा पद मिला है? नायब तहसीलदार का। नायब तहसीलदार का इन्हें पद प्राप्त हुआ और रहने वाले ये यूपी के हैं। तो आप अनुमान लगा सकते जो स्टेट पीसीएस होते हैं वहाँ अगर आपके अंदर एबिलिटी है, आप योग्य हो, तो इंटरव्यू में अच्छे नंबर, आप किस राज्य के हो ये मायने नहीं रखता। आप हर अगर यूपी में अदर स्टेट का कोई व्यक्ति इंटरव्यू दे रहा है तो उसको अच्छे नंबर मिलते हैं। अन्य एक हमारे दोस्त हैं जो डीवाईएसपी हुए यूपी में, उनका भी इंटरव्यू में पूछे गए क्वेश्चन डिस्कस इस सीरीज में आगे जो वीडियो डालेंगे उसमें करेंगे। उनको 100 में 75 नंबर इंटरव्यू में प्राप्त हुए थे 2018 में।
वो उत्तराखंड के रहने वाले। तो इससे अनुमान लगता है कि यूपी, बिहार, यहाँ पर आप किस राज्य के हो इससे मतलब नहीं है। अगर आप अच्छा इंटरव्यू करते हो तो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी नंबर आपको मिल सकते हैं। तो इनसे जो क्वेश्चन पूछे गए, इनका जो इंटरव्यू था वो 19 जनवरी 2021 को था। इनको जो बोर्ड इनका था विजय जी का, शुभेंद्र चौधरी बोर्ड था। तो नॉर्मली जैसे इंटरव्यू कोई भी देने जाता है तो पहले आपका परमिशन लेता है। आपको ये भी बता दें कि हमने भी जो वीडियो बना रहे हैं 2018, 2019 और 2020 लगातार तीन इंटरव्यू दिए हैं, लगातार, वो भी यूपी पीएससी के, यूपीपीएससी के। तो इसीलिए आपको और अच्छे से बता पाएंगे कि इंटरव्यू में क्या क्वेश्चन पूछे जाते हैं और उसकी तैयारी कैसे की जाए, उसकी हम बात करेंगे। तो आगे जो अभी बीस की उन्नीस की मार्कशीट नहीं आई है, जब भी आएगी तो उसको हम शेयर भी करेंगे। दो हज़ार अट्ठारह की हमारी मार्कशीट फेसबुक पे और आपका जो टेलीग्राम चैनल पे है उस पे ऑलरेडी है, आप उसमें आप नंबर देख सकते हैं। तो आइए अब शुरू करते हैं। तो सबसे पहले कोई भी जाता है तो सबसे पहले वेटिंग, जब वो अर्दली ले जा कर के उसको बाहर वेटिंग के लिए बैठा देता है, जब कैंडिडेट का नंबर आता है तो वही पूछता है। तो विजय जी ने पूछा, मे आई कम इन सर, क्या मैं अंदर आ सकता हूँ सर? तो चेयरमैन साहब जो होते हैं वो बोलते हैं कि आइए आइए। उसके बाद फिर अनुमति देते हैं कि आप अच्छे से बैठ जाइए। जब तक अनुमति न दें तब तक ऐसे बैठना नहीं चाहिए, और बैठने के बाद धन्यवाद ज़रूर बोलें। फिर वो पूछें कि पहले कभी इंटरव्यू आपने दिया है? हमसे भी 2020 का जब इंटरव्यू दे रहे थे तो यही क्वेश्चन पूछे थे कि आप क्या पहले कभी इंटरव्यू दिए हैं, तो अगर दिए हैं ईमानदारी से आप बता दीजिए। तो इनसे भी पूछा गया, इन्होंने भी 2018 का यूपी पीसीएस का इंटरव्यू दिया था, तो बताया होगा कि हमने 2018 का पीसीएस का इंटरव्यू दिया हुआ है। फिर ग्रेजुएशन पूछा, ग्रेजुएशन में सब्जेक्ट क्या है, कब किए हो, उसके बाद क्या किए हो ग्रेजुएशन के बाद। तो इन्होंने जान लीजिए, इन्होंने बीएससी और एमएससी, बीएससी जूलॉजी से किया है और एमएससी बायोटेक्नोलॉजी से किया है, बायोटेक्नोलॉजी से किया है। फिर इनसे ऑप्शनल का सब्जेक्ट पूछा गया। ऑप्शनल इनका ऊपर बताई दिए हैं, पबैट था, पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन था, तो ऑप्शनल। उसके बाद इंटरव्यू समझिए, इंटरव्यू में दो तरीके के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, एक आपका ऑप्शनल, और कई बार क्या होता पूरा इंटरव्यू आपके ग्रेजुएशन या जो पीजी सब्जेक्ट किए हो उस पे और हॉबी पे चला जाता। इनका इंटरव्यू देख के आपको लगेगा कि पूरा का पूरा इनका इंटरव्यू ऑप्शनल से तो कोई क्वेश्चन ही ज़्यादा नहीं पूछा गया, सारा का सारा क्वेश्चन किससे, इनके ग्रेजुएशन और इन्होंने बायोटेक्नोलॉजी से एमएससी किया है, वहाँ से क्वेश्चन पूछा गया।
तो इंटरव्यू की जब भी आप तैयारी करें तो आपकी हॉबी क्या है उसको अच्छे से प्रिपेयर करें और आपका जो ऑप्शनल है उसको तैयार करें और आपका जो ग्रेजुएशन या पोस्ट ग्रेजुएशन में सब्जेक्ट रहा है उसको अच्छे से तैयार करें। वहीं से क्वेश्चन इंटरव्यू में पूछे जाते हैं। फिर से क्वेश्चन पूछा गया बायोटेक्नोलॉजी क्या है, फिर क्वेश्चन अगला पूछा गया जीनोम क्या है, उसके बाद पूछा गया कि आपकी हॉबी क्या है, हॉबी के बाद ट्रांसलेशन क्या है ये पूछा गया, ट्रांसलेशन। उसके बाद आपका एक्सपर्ट जो अन्य सदस्य होते हैं उन्होंने इनसे क्वेश्चन जो जेनेटिकली मॉडिफाइड जीएम क्रॉप्स होती है, जीएम फसलों से क्वेश्चन पूछा। फिर पूछा जीएम फसलों के क्या लाभ हैं, क्या हानि है, तो उसके बारे में पूछा। उसके बाद जो विशेषज्ञ दो यानी सदस्य नंबर दो इनसे क्वेश्चन पूछा माइटोकॉन्ड्रिया के बारे में बताइए। माइटोकॉन्ड्रिया के बाद वैक्सीन का मुद्दा चल रहा था करंट में और बायोटेक्नोलॉजी से इन्होंने एमएससी भी किया है, तो इससे क्वेश्चन पूछे गए कि वैक्सीन निर्माण का जो व्यापक स्तर पर कैसे आपका संभव हो पाता है कि हम ज़्यादा से ज़्यादा वैक्सीन बना पाते हैं। फिर भारत में कौन-कौन सी वैक्सीन इंडिया में यूज की जा रही हैं, यूज की जा रही, उसके बारे में क्वेश्चन पूछा गया। उसके बाद जो विशेषज्ञ तीसरे सदस्य थे, ये जो नॉर्मल साइकोलॉजिस्ट होते हैं, उन्होंने पूछा इनका हॉबी बैडमिंटन है, तो बैडमिंटन से क्वेश्चन पूछा गया कि बैडमिंटन का प्रशासन में आप यूज कैसे करेंगे। इसके बाद बैडमिंटन में जो टेक्निकल होते हैं जैसे शॉट मारते हैं तो इसका प्रशासन में यूज कैसे करेंगे। बैडमिंटन खेलों के क्या लाभ ही लाभ हैं, इससे बेनिफिट क्या है, वो पूछा गया। फिर लास्ट में चेयरमैन ने इनसे क्वेश्चन पूछा कि लास्ट में कि बिहार में कुल कितने ज़िले हैं, बिहार जहाँ का इंटरव्यू देने जा रहे हो वहाँ की स्कीम, वहाँ के एक सामान्य आपकी समझ होनी चाहिए, बिहार के कुल कितने प्रमंडल हैं। और उसके बाद फिर चेयरमैन साहब ने इनको बोला कि आपका इंटरव्यू अब समाप्त होता है, ठीक है, अब जा सकते हैं, गुड लक। अक्सर ऐसे आपका जब अच्छा इंटरव्यू जाता है तो वहाँ से आपका क्लू मिल जाता है कि आप फाइनल सिलेक्शन में शामिल होंगे कि नहीं होंगे। जो 2020 का इंटरव्यू हमसे पूछा गया था उसका भी जल्द ही वीडियो हम आपको उपलब्ध करवाएंगे। उसमें भी बहुत अच्छा इंटरव्यू हुआ था। फाइनली अनफॉर्चुनेट फाइनली सिलेक्शन नहीं हो पाया। उसके पीछे 2018 से अब तक एक ही जिम्मेदार है, ऑप्शनल में बहुत कम नंबर पीएसआईआर ऑप्शनल मेरा था जिसमें आपके बहुत कम नंबर आए हैं, एवरेज से भी कम नंबर आए, जीएस में बहुत ज़्यादा स्कोर होता। इस बार हर बार इंटरव्यू कॉल आई, बहुत कम मार्जिन से हर बार रुकता गया, तो उसका भी हम लोग डिस्कस करेंगे, अपना इंटरव्यू भी डालेंगे। तो ये इनके क्वेश्चन रहे और इनका इंटरव्यू में मार्क्स देखिए, आपकी मार्कशीट भी इनको सेंड कर देंगे, इनके अन्य पिक भी आपको ग्रुप पे या अन्य जगह शेयर कर दी जाएगी। इनको 120 में चौरासी नंबर मिले हैं, जो कि अपने आप में ऐतिहासिक नंबर होते हैं। 70 परसेंट नंबर इन्होंने स्कोर किया है। इंटरव्यू में इनको शानदार नंबर मिले। ऑप्शनल इनकी स्ट्रेटजी क्या रही, बहुत जल्द इनके द्वारा ही जो लोक प्रशासन है, पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन है, इन्होंने कैसे कैसे तैयारी की उसके बारे में इनसे वीडियो के माध्यम से आपको रूबरू करवाएंगे। तो इसी के साथ ये वीडियो यहीं समाप्त करते हैं। एक बार फिर से आपसे निवेदन है, किसी भी वीडियो में जब हम अपना कंटेंट वाला या डेली क्विज का डिस्कशन करते हैं, किसी वीडियो में नहीं बोलते कि इसको शेयर करिए, लेकिन इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इससे इसका फ़ायदा उठा सके। धन्यवाद।